Hello everyone, my name is Shubham और इस वीडियो में मैं डिस्कस कर रहा हूँ S B I P O prelims exam का जो है वो आ, मेरा exam analysis. मैंने आज एग्ज़ाम दिया था। मेरा जो एग्ज़ाम था वो था सुबह आठ बजे रिपोर्टिंग टाइम था, तो वही एक घंटा फॉर्मेलिटीज़ वगैरह जो थी और उसके बाद एग्ज़ाम शुरू हुआ। तो जो एग्ज़ाम था अगर मैं बात करूँ तो यार मेरे को एग्ज़ाम थोड़ा टफ़ लगा, मतलब काफ़ी टफ़ लगा। इंग्लिश जैसे सबसे पहले सेक्शन था इंग्लिश, तो इंग्लिश जो था वो एवरेज सा था वैसे तो, और इंग्लिश में मैंने टोटल किए हैं अट्ठाईस क्वेश्चंस और इसमें मैंने जो छोड़े थे वो सिर्फ ईडियम एंड फ्रेजेस वगैरह छोड़े थे दो, और वो मेरे को थोड़े टफ लगे, बाकी मैंने सारा कर दिया था एग्ज़ाम इंग्लिश का और एवरेज सा था, मॉडरेट था इंग्लिश, ठीक है। और उसके बाद था क्वांट, तो क्वांट मेरे को बहुत टफ लगा, मतलब घर में मैं मॉक्स देता था जितने भी, उससे ज़्यादा टफ लगा मेरे को क्वांट और बहुत ज़्यादा टफ था। डीआई तो बहुत ही ज़्यादा कैलकुलेटिव थी, मतलब यार इतनी ज़्यादा थी, मतलब बहुत कैलकुलेटिव थी डीआई, तो मेरे को छोड़नी पड़ी एक डीआई, नहीं अदरवाइज़ नहीं तो मैं डीआई कम ही छोड़ता हूँ, बट इस बार मेरे को टफ लगी डीआई। तो इसमें जो मैंने क्वेश्चंस किए थे वो अप्रॉक्सीमेशंस किया था, रॉन्ग नंबर मेरे से हुई नहीं, रॉन्ग नंबर मेरे को टफ लगी। और अर्थमेटिक के मैंने तीन चार क्वेश्चंस किए थे और एक मैंने डीआई की थी। तो टोटल क्वेश्चन जो थे मेरे बस यही हो पाए थे मेरे से और वो सॉल्व नहीं हो रहे थे। टोटल क्वेश्चन शायद मेरे आ, नहीं मैंने केस लाइट भी किया था, हाँ मेरे सत्रह अठारह के आसपास क्वेश्चंस थे यार, पाँच चार नौ पाँच चौदह और हाँ अठारह सत्रह अठारह के आसपास क्वेश्चंस थे। एग्जैक्ट मेरे को याद नहीं है आ, कितने थे, क्योंकि मेरा सबमिट हो गया था एग्ज़ाम एकदम से ओके ओके करते करते। तो क्वांट में ये था, बट क्वांट में वो काफ़ी टफ लगा यार, बहुत ज़्यादा टफ, मतलब कैलकुलेटिव था, टफ तो क्या कैलकुलेटिव बहुत ज़्यादा था। और जो डीआई थी उसके जो क्वेश्चन थे वो भी काफ़ी मतलब कैलकुलेटिव थे यार, हर एक क्वेश्चन बहुत कैलकुलेटिव था, डायरेक्ट नहीं पूछे थे। देन उसके बाद था एल आर, तो एल आर मेरे को वैसे टफ लगता है थोड़ा, बट ये मेरे को एवरेज सा लगा, एक दो पजलें थोड़ी टफ लगी मेरे को, बट वो मेरे से हुई नहीं तो मैंने वो अटैम्प्ट भी नहीं की। मैंने एक स्क्वेयर वाली अटैम्प्ट की थी, एक अनसर्टन किया था अटैम्प्ट, एक सेक्शन किया था, उसके बाद मैंने पाँच सिलॉ किए थे और शायद बस यही क्वेश्चन किए थे मैंने। बीस के आसपास क्वेश्चन थे मेरे, पाँच चार नौ पाँच चौदह, हाँ उन्नीस बीस, इतने इतने क्वेश्चन थे मेरे आसपास यार, इतने टोटल क्वेश्चन मैंने किए थे। तो टोटल अटैम्प्ट जो मैं बताऊं अपने, तो मेरे जो टोटल अटैम्प्ट थे वो थे अट्ठाईस इंग्लिश में, और उसके बाद पन सत्रह के आसपास मेरे सत्रह अठारह जो थे वो क्वांट में थे, और रीजनिंग में मेरे बीस के आसपास थे। तो मेरे लगभग सिक्सटी फाइव के आसपास, साठ सिक्सटी फाइव के आसपास मेरे क्वेश्चन अटैम्प्ट थे। एग्जैक्ट जो है यार वो मेरे को पता नहीं है, क्योंकि जब मैं सबमिट कर रहा था तो एकदम से क्लिक क्लिक हो गया और एग्ज़ाम मेरा सबमिट हो गया। इंग्लिश के मेरे को एग्जैक्ट पता है मेरे जो थे वो अट्ठाईस थे, बट इन दोनों के जो हैं वो मेरे इतने ही थे, इस, इसके आसपास ही थे, मतलब थोड़ा तो सिक्सटी सिक्सटी फाइव के बीच जो है मेरे टोटल अटैम्प्ट्स हैं। और और एग्ज़ाम जो है वो मेरे को यार थोड़ा सा टफ लग रहा था। तो कट ऑफ की अगर मैं बात करूँ तो कट ऑफ जो है यार वो, अगर मैं अपने इस एग्ज़ाम की बात करूँ जो शिफ्ट वन का जो मैंने एग्ज़ाम दिया था, तो इसकी जो कट ऑफ मेरे को लगता है वो जाएगी मतलब फिफ्टी सिक्स फिफ्टी एट ऐसी जैसी कट ऑफ जाएगी अनरिजर्व्ड की मेरे हिसाब से, क्योंकि मेरे को टफ लगा काफ़ी एग्ज़ाम ये। और बट वही है ना कि मतलब कितने ज़्यादा चार शिफ्ट, चार तीन दिन एग्ज़ाम था, मतलब काफ़ी ज़्यादा शिफ्टें थी, तो टोटल नॉर्मलाइजेशन होगा स्कोर सारा, तो उससे आप प्रेडिक्ट करना तो कट ऑफ बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट है। बट मेरे को ऐसा लगता है कि अगर कई शिफ्टें आसान थी अगर इस शिफ्ट के मुताबिक, इस शिफ्ट के कंपैरिजन में, तो आ, मतलब जो जो टोटल जो कट ऑफ है वो जो मुझे लग रहा है वो साठ के आसपास जाएगी अनरिजर्व्ड की, नॉर्मलाइजेशन के बाद, मतलब इसके आसपास जा सकती है मेरे को ऐसा लग रहा है, क्योंकि कंपटीशन बढ़ ही रहा है पिछले साल से हर साल। तो पिछले साल फिफ्टी सेवन के आसपास थी कट ऑफ, तो इस बार साठ के आसपास जो मेरे को लगता है जो है वो कट ऑफ जा सकती है। बाकी देखते हैं कितनी जाएगी। वैसे शायद मेरा हो जाए, मेरे को कोई ऐसा वो नहीं है कि होगा या नहीं होगा, बट मे भी हो जाए, मेरे को डाउटफुल है अभी ये अपना, क्योंकि मेरे को काफ़ी टफ लगा था एग्ज़ाम। सो देखते हैं क्या होता है गाइस।